नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से हमारे एक नए वीडियो में JMD digital MP YouTube channel में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास भी जियो का मोबाइल है या जियो का सिम यूज़ करते हैं और आपने भी जैसे आपके पास कोई प्लान एक्टिवेट था और आपने गलती से कोई नया प्लान डाल लिया है या फिर आपका जो डाटा एम बी पैक दिन भर नहीं चल पाता और आप कोई एडन पैक डालते हैं या फिर कोई अदर पैक डालते हैं तो उसको एक्टिवेट कैसे करेंगे, जो पेंडिंग चला जाता है उसको एक्टिवेट कैसे करेंगे, उसकी पूरी जानकारी मैं बताऊंगा। और साथ ही माई जियो एप्लीकेशन को यूज़ करने का तरीका मैं बताऊंगा, जिससे कि आप मोबाइल रिचार्ज घर बैठे कर सकते खुद। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आपको जियो का मोबाइल में जो प्लान डलता है तो आप अल्टरनेट प्लान कोई और प्लान डाल के उसे एक्टिवेट कैसे करेंगे जो कि पेंडिंग चला जाता है। तो चलिए चलते हैं हमारे मोबाइल के एप्लीकेशन में, जहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ कि हम जियो का जो प्लान है उसको एक्टिवेट कैसे करेंगे, कैसे उसको यूज़ कर पाएंगे। चलते हैं मोबाइल के एप्लीकेशन की स्क्रीन पर।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajkumar Chauhan, आपका दोस्त। आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें।
चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें ताकि आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन के माध्यम से सबसे पहले आपको देखने को मिले। फाइनली दोस्तों हम आ चुके हैं हमारे मोबाइल एप्लीकेशन की स्क्रीन पर। तो यहाँ पर मोबाइल स्क्रीन पर आने के बाद में आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर करना है। अपना प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सिंपल सा प्ले स्टोर के सर्च बार में लिखना है माई जियो। जैसे ही माई जियो सर्च करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी स्क्रीन पर कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा जिसमें लिखा रहेगा my Jio for everything Jio. तो यहाँ पर आप देखेंगे इसको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे कि ऑलरेडी इंस्टॉल है तो सिंपल सा यहाँ पर आप ओपन वाले बटन पर क्लिक करें। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा आपको। तो देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर इस टाइप से इंटरफेस आएगा जिसमें सबसे पहला ऑप्शन है आप मोबाइल के द्वारा लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकेंगे कि आपका मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पर लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करना है। अगर आपके पास जैसे कि जियो फाइबर है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जियो फाइबर से भी लॉगिन कर सकते हैं। जियो फाइबर के बाद अगर आपके पास मान लो जियो फाई है तो आप जियो फाई रोटर जो आता है वाईफाई, तो यहाँ पर उसको लॉगिन करना है तो आप सिंपल सा इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर आपके पास जियो का कोई लिंक है तो यहाँ पर सिंपल सा जियो लिंक से क्लिक कर लेंगे। तो जैसे कि आप मोबाइल नंबर से लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लेना है। जैसे मोबाइल नंबर एंटर करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको आगे यहाँ पर दिख रहा है लॉगिन का बटन। तो सिंपल सा इस लॉगिन के बटन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर कुछ परमिशन कुछ परमिशन अलाउ करने के लिए मांगेगा तो आप यहाँ पर कुछ परमिशन अलाउ कर ले। उसके बाद में ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पर एंटर करना है। ओटीपी एंटर करने के बाद यहाँ पर सिंपल सा आपको लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करना है।
आप लॉगिन हो जाएंगे तो आपको देख सकते हैं लोकेशन प्रोसेस करने के लिए बोलेगा, लोकेशन और वो स्टोरेज। तो यहाँ पर सिंपल सा प्रोसेस वाले बटन पर क्लिक कर लें। यहाँ पर फिर से कुछ परमिशन अलाउ करने के लिए मांगेगा तो आप सिंपल सा यहाँ पर कुछ परमिशन को अलाउ करते जाएंगे। उसके बाद आप देखेंगे कि आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन पर यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे तो कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा आपकी स्क्रीन पर, आप देख सकते हैं यहाँ पर, जिसमें आपको आपका जो है प्लान एक्टिवेट करा हुआ जो करंट प्लान है उसकी सारी इन्फॉर्मेशन स्क्रीन पर शो हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको रिचार्ज वाली बटन दिख रही है। रिचार्ज वाली बटन के साइड में आपको आप देखेंगे आपका मोबाइल नंबर दिख जाएगा, जिस मोबाइल नंबर से आपने लॉगिन किया उसका नंबर दिख जाएगा। उसके बाद में नीचे देख सकते हैं आप अपना यहाँ पर डाटा बैलेंस दिख रहा है आपके पास। डाटा बैलेंस में आप देखेंगे आपको कितना मिला था वो वाला बैलेंस दिख रहा है। उसके बाद में कितना यूसेज हो गया, वो यूज़ होने के बाद जो बैलेंस बचा है वो यहाँ पर देखना हो तो आप देख सकते हैं कि यूज़ प्लान में जाएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जितना प्लान को यूज़ कर लिया आपने, जितना डाटा यूज़ कर लिया उसकी हिस्ट्री, सारी हिस्ट्री यहाँ पर प्लान यूसेज में दिख जाएगी। उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका जो एमआरपी रहता है, जो भी प्लान करंट में एक्टिवेट है, आपने जो रिचार्ज किया था उस प्लान का एमआरपी दिख जाएगा यहाँ पर, और उसकी एक्सपायरी दिख जाएगी किस डेट में एक्सपायरी होगा। उसके बाद में यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं स्विच के बटन दिख रहा है यहाँ पर, स्विच अकाउंट, मतलब आपने किसी और मोबाइल नंबर से भी लॉगिन करके रखा है तो यहाँ से आप स्विच करके उसको प्राइमरी में सेट कर सकते हैं। अगर आपने दो मोबाइल नंबर को लॉगिन किया है या तीन मोबाइल नंबर लॉगिन किया तो आप अपने यहाँ पर मोबाइल नंबर देख सकते हैं स्विच अकाउंट पर क्लिक करके। तो जिस अकाउंट के आप प्लान को देखना चाहते हैं उस प्लान को यहाँ पर देख सकते हैं। मोबाइल पर स्विच बटन पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर इसका यूज़ बता देता हूँ। थ्री डॉट दिख रहे हैं कोने पर, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर थ्री डॉट तीन लाइन दिख रही है। इस तीन लाइन पर क्लिक कर लेना है आपको। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर नाम दिख जाएगा, जिस नंबर से सिम उठी हुई है उसका नाम। टाइप से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला वाला ऑप्शन है ये रिचार्ज your number, मतलब आपके नंबर से रिचार्ज करना तो आपको पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आपको जियो का कोई और नंबर रिचार्ज करना है अपने रिश्तेदार या किसी दोस्त का, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर रिचार्ज your friend, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपना प्लान देखना है। आपके प्लान देखने के लिए आपको my plan पर क्लिक करना है। जैसे कि आपने कोई अल्टरनेट प्लान डाल लिया है या रिचार्ज कर लिया है, आपके पास पहले से रिचार्ज किया हुआ था और आपने फिर से रिचार्ज किया है, आपका पेंडिंग है, तो आप my plan में देख सकते हैं। उसके बाद में माई स्टेटमेंट देख सकते हैं। माई स्टेटमेंट के ऊपर आपको देख सकते हैं यहाँ पर रिचार्ज हिस्ट्री देख सकते हैं। रिचार्ज हिस्ट्री के बाद अपनों को वाउचर देखना होगा, जैसे कोई डिस्काउंट वाउचर देखना है, आप रिचार्ज करने जा रहे हो और आपको कुछ डिस्काउंट मिल मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, तो उसको आप अपने वाउचर से क्लिक करके देख सकते हैं। उसके बाद ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे जाएंगे तो यहाँ पर जियो की सारी सर्विस दिख जाएगी और यहाँ पर जियो मार्ट है, एंटरटेनमेंट है, प्ले विथ विनर है, जो जियो जियो है। उसके बाद में आप नीचे देखेंगे कि आपको यहाँ पर कस्टमर केयर का ऑप्शन दिख जाता है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जियो केयर ऑप्शन दिख रहा है, जिसमें आपको हेल्प एंड सपोर्ट लिखा रहता है। तो यहाँ से आप कस्टमर केयर से चैटिंग कर सकते हैं, माइक द्वारा बोल भी सकते हैं आपको यहाँ पर। तो सिंपल सा मैं अभी आपको दिखाने जा रहा हूँ my plan. My plan की सर्विस my plan option से क्या होता है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आपने किसी रिचार्ज को एक्टिवेट किया है या आपने कोई रिचार्ज किया है, पहले से आपके पास रिचार्ज था और आपने दूसरा रिचार्ज किया तो उसको कैसे एक्टिवेट करेंगे उसकी जानकारी मैं बता रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर my plan में जैसे आएंगे तो आप देख सकेंगे कि आपको अपना मोबाइल नंबर दिखेगा और यहाँ पर आपको करंट प्लान दिख जाएगा, करंट में कौन सा प्लान एक्टिवेट है आपके पास, तो उसकी सारी डिटेल दिख जाएगी, जिसकी एमआरपी दिख जाएगी और यहाँ पर उसकी वैलिडिटी दिख जाएगी, कितने दिन के लिए वैलिड है। उसके बाद आपने जो भी प्लान सॉरी जो भी रिचार्ज किया है उसकी सर्विस दिख जाएगी। यहाँ पर अपकमिंग प्लान मतलब आपने जो रिचार्ज किया है उसको यहाँ पर अपकमिंग पे रखा गया है, मतलब पेंडिंग में रखा गया है। आपके पास जो अभी करंट प्लान है वो जैसे एक्सपायर होगा तो आपका जो अपकमिंग वाला प्लान है वो एक्टिवेट हो जाता है। अगर आपको फिर यही वाला एक्टिवेट करना है, दोनों प्लान एक्टिवेट रखना है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सिंपल सा एक्टिवेट के बटन है। तो इस एक्टिवेट के बटन पर क्लिक करने के बाद आपके दोनों प्लान एक्टिवेट हो जाएंगे। तो आपको अगर पहले प्लान में वन जी बी डाटा मिल रहा था और दूसरे में भी आपने वन जी बी वाला किया तो आपको दो जी बी डाटा मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं ऊपर वाले प्लान की यहाँ पर वैलिडिटी लिखी रहती है कि इस दिन वैलिडिटी यहाँ पर होगी, रिन्यू किस डेट में होता है, मतलब आपका बारह बजे रात को डेली रिन्यू हो जाता है तो उसकी वैलिडिटी लिखी रहती है। और उसके बाद में अपकमिंग प्लान वाले को एक्टिवेट करेंगे तो आप देख सकते हैं एक्टिवेट पर सिंपल सा बटन दबाना है। एक्टिवेट बटन दबाने के बाद आप देखेंगे कि आपकी स्क्रीन पर कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा जिसमें आपको कंफर्म करने के लिए बोला जाता है। तो आपका जो अपकमिंग प्लान पेंडिंग प्लान को एक्टिवेट करने के लिए आप जैसे इस कंफर्म वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए रहते हैं, इनको पढ़ने के बाद यहाँ पर कंफर्म वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप जैसे कंफर्म वाले बटन पर क्लिक कर सक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर कुछ इस टाइप से लिखा आएगा, your plan activate request has been tax taken. तो यहाँ पर taken successfully with reference number, मतलब आपको यहाँ पर रेफरेंस नंबर प्रोवाइड कर दिया गया, आपका जो है सफलतापूर्वक आपका प्लान एक्टिवेट कर दिया गया है। जो अपकमिंग प्लान था, जो पेंडिंग प्लान था, उसको एक्टिवेट करने के बाद आपको यहाँ पर रेफरेंस नंबर मिल जाता है। इस रेफरेंस नंबर को आपको संभाल कर रखना है जब तक कि आपका रिचार्ज एक्टिवेट नहीं होता है। तो यहाँ पर सिंपल सा ओके वाले बटन पर क्लिक करना है। ओके वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका दोनों प्लान जो है करंट प्लान में चले जाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर करंट प्लान इस टाइप से आपको यहाँ पर करंट प्लान में दोनों डाट दोनों का डाटा जो मिला है आपको पर डे वाला वो दिख जाता है। इसको मैं एक चेक करने का एक और तरीका बता दूंगा आगे। आपको बारह सौ निन्यानवे पर मिस कॉल मारने के बाद आपको देख देख सकते हैं, आपको चेक कर सकते हैं बारह सौ निन्यानवे में मिस कॉल मारने के बाद। तो आपको यहाँ पर सिंपल सा बैक बटन पर क्लिक करके आपको बैक आ जाना है। अभी मैं आपको यहाँ पर कुछ और सर्विस दिखा देता हूँ माई जियो एप्लीकेशन की। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तो अभी सिंपल सा आपका प्लान एक्टिवेट हुआ है या नहीं, तो आप उसी ऑप्शन पर जाएंगे my plan पे।
बात नहीं तो वो इधर से भी गया ना।
My plan पर जाने के बाद आपको देख सकेंगे, आपको यहाँ पर दोनों प्लान जो है करंट प्लान में दिख जाएंगे, करंट प्लान के ऑप्शन में दिख जाएंगे। तो उसके बाद मैं आपको कुछ और सर्विस दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर सिंपल सा रिचार्ज वाला ऑप्शन की मैं सर्विस दिखा देता हूँ कि आपको माई जियो एप्लीकेशन से रिचार्ज कैसे करते हैं, उसको कैसे पेमेंट करते हैं, उसकी पूरी प्रोसेस यहाँ पर मैं बता देता हूँ।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही आप अपने my plan वाले ऑप्शन में जाएंगे तो रिचार्ज यहाँ पर ऊपर वाला ऑप्शन दिखता है सबसे ऊपर, रिचार्ज your number, आपके अपने नंबर पर रिचार्ज करना है या जियो के किसी अदर नंबर पर रिचार्ज करना है, तो आप यहाँ पर दोनों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। तो दोनों ऑप्शन में से कोई एक, कोई भी एक ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे। अगर आपका खुद का नंबर रिचार्ज करना है तो आप your recharge वाला ऑप्शन या फिर नीचे वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे यहाँ पर रिचार्ज वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे आपको मोबाइल नंबर डालने के बोल रहा है, तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है जिसको कि आप रिचार्ज करना चाहते हैं, तो वो वाला मोबाइल नंबर डालेंगे। यहाँ पर आप जैसे यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे और प्रोसेस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सिंपल सी प्रोसेस वाली बटन पर क्लिक कर लेंगे। इस प्रोसेस वाली बटन पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपको कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा आपकी स्क्रीन पर, जिसमें आपके नंबर पर जो भी प्लान है वो प्लान दिख जाएंगे, जो भी ऑफ़र है वो ऑफ़र भी दिख जाएंगे यहाँ पर। तो सिंपल सा इस टाइप से आपको स्क्रीन पर आ जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पर सात सौ उन्नीस वाला प्लान चौरासी दिन के लिए है, दो G B per day data है, तो वो ये वाला एक्टिवेट करना है तो आप सिंपल सा यहाँ पर बाय वाला बटन दिख रहा है, या फिर अगर आपको थ्री ट्रिपल सिक्स वाला करना है, मतलब छः सौ छाछठ वाला करना है चौरासी दिन के लिए डेढ़ जी बी पर डे, चौरासी दिन के लिए डेढ़ G B per day data आएगा। उसके बाद में यहाँ पर बाय वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप यहाँ से उसको एक्टिवेट कर सकते हैं, या फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर दो सौ निन्यानवे वाला दिख रहा है अट्ठाईस दिन के लिए दो जी बी पर डे, तो इस वाले आप रिचार्ज को करना है तो आप इसको रिचार्ज कर सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको कौन सा डाटा चाहिए, एक जी बी पर डे वाला चाहिए, डेढ़ जी बी पर डे वाला चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो दो G B per day data चाहिए तो आप यहाँ पर सिंपल से इसको रिएक्टिवेट कर सकते हैं। अगर तीन G B per day data चाहिए तो यहाँ पर तीन जी बी वाले डाटा पर क्लिक करके आप अपना प्लान सिलेक्ट कर सकते हैं। जो भी डाटा चाहिए आपको यहाँ पर सिंपल सा उस वाले प्लान को एक्टिवेट करना चाहते हैं आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो जियो फ्रीडम प्लान भी ले सकते हैं आप यहाँ पर। जियो फ्रीडम प्लान के लिए आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो सिंपल सा आप देख सकते हैं आपको डेढ़ जी बी या वन जी बी डाटा चाहिए तो यहाँ पर देख सकते हैं वन जी बी वाले डाटे पर आ जाना है। और उसके बाद में को आप कोई सा भी प्लान सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अमाउंट वाला सिलेक्ट कर लेना है और सिंपल सा यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो भी डाटा मिलता है वो आपको स्क्रीन पर दिख जाता है। यहाँ पर इस टाइप से सारा यहाँ पर सारा डाटा दिख जाता है। आपको क्या सिलेक्ट करना है यहाँ पर अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लें। यहाँ पर अगर आप यहाँ पर वन फोर्टी नाइन का कर रहे हैं रिचार्ज तो यहाँ पर वन फोर्टी नाइन के प्लान को इस टाइप से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पर जो भी प्लान आपने सिलेक्ट किया उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पेमेंट मोड दिख जाता है। तो पेमेंट आपको कैसे करना था आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आपके पास कोई वाउचर है तो यहाँ पर आप देखेंगे अप्लाई वाउचर, यहाँ पर अप्लाई वाउचर करने का ऑप्शन आता है, मतलब आपको कोई डिस्काउंट लेना है तो यहाँ पर अप्लाई वाउचर पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में ऑफर्स देख सकते हैं, इस टाइप से ऑफर दिख रहा है आपको यहाँ पर twenty percent cashback under Jio mart, मतलब अगर आप जियो मार्ट का यूज़ करके यहाँ पर पेमेंट करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ट्वेंटी परसेंट बीस परसेंट का यहाँ पर ऑफर दिख रहा है।
तो यहाँ से सिंपल सा बीस परसेंट का ऑफ़र का लाभ ले सकते हैं आप। उसके बाद में आप देख सकते हैं आपको पेमेंट के मोड दिख रहे हैं यहाँ पर किस टाइप से आपको पेमेंट करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सिंपल सा यूपीआई ऑप्शन दिख रहा है। यूपीआई ऑप्शन के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर पे अमेजोन, अमेजोन से भी आप पेमेंट कर सकते हैं यहाँ से। तो सिंपल सा आप कोई भी एक ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है पेमेंट के लिए। उसके बाद आपको और भी कुछ ऑप्शन नीचे दिख जाते हैं, जैसे कि आपको सेव पेमेंट ऑप्शन। तो यहाँ पर अपना जो है अपने पहले से अगर कोई पेमेंट किया है तो आप देखेंगे कि आपको यहाँ पर सेव करा हुआ उसका दिख जाएगा। अगर वह आपने किसी यूपीआई ऑप्शन से पेमेंट किया तो उसकी यूपीआई की यहाँ पर आईडी दिख जाएगी, या फिर अगर आपके पास डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड है तो आप यहाँ पर उससे ऑप्शन से पेमेंट भी कर सकते हैं। या फिर आपके पास अगर कोई इसमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है और आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है तो आप देख सकते हैं नीचे आपको यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग का ऑप्शन दिख जाता है। तो इंटरनेट बैंकिंग के लिए आपको यहाँ पर इसमें से कोई एक बैंक सिलेक्ट कर लेना, जो भी आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है, जिस बैंक का भी इंटरनेट बैंकिंग है उसको यहाँ पर सिंपल सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग भी नहीं है तो आप नीचे देख सकते हैं वॉलेट वाले ऑप्शन दिख जाएंगे आपको, जैसे कि जियो मनी है, मोबीक्विक है, फ़ोनपे है, पेटीएम है। आपको कोई इसमें से एनी वन कोई भी सिलेक्ट कर लेना है। आपको जो भी वॉलेट हो आपके पास जो भी यूज़ करते हैं उस वॉलेट को यहाँ पर सिंपल सा सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा आपकी स्क्रीन पर। तो आप देखेंगे कि आप जैसे ही यहाँ पर कोई एक ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं तो आप जैसे कि फ़ोनपे, जैसे कि अभी फ़ोनपे लेटेस्ट चला था, फ़ोनपे को सिलेक्ट कर लें या फिर आप जो भी सिलेक्ट करना चाहते हैं वो कर लें। उसके बाद जैसे ही फ़ोनपे सिलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको पेमेंट के यहाँ पर मोड दिख जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अपनी यूपीआई अपने बैंक जो भी फ़ोनपे में ऐड किया उसका यहाँ पर यूपीआई का पिन इस्तेमाल करके आप देख सकें कि आप यहाँ पर पेमेंट जैसे सक्सेसफुल करते हैं तो आपकी स्क्रीन पर कुछ इस टाइप से यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है। जो भी आपका पेमेंट सक्सेस होता है तो आप रिचार्ज के लिए आगे बढ़ जाते हैं। तो आपकी स्क्रीन पर कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा जिसमें कि यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका रिचार्ज जो है सक्सेसफुल कर दिया गया है। यहाँ पर आपकी रिसिप्ट मिल जाएगी जिसमें आपको एक रेफरेंस नंबर लिखा रहता है और यहाँ पर अपना जो पेमेंट ऑप्शन है जिससे पेमेंट जो माध्यम से पेमेंट किया उसका यहाँ पर मोड लिखा रहता है, पेमेंट मोड। उसके बाद में आपकी डेट लिखी रहती है किस डेट में और कितने बजे यहाँ पर रिचार्ज हुआ आपका, यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। जैसे कि आपको सबसे ऊपर आपका नंबर दिख जाएगा, उसके बाद जो भी आपने एमआरपी का रिचार्ज किया है वो एमआरपी दिख जाएगी। उसके बाद में यहाँ पर यूपीआई आपने जिस ऑप्शन से पेमेंट किया वो ऑप्शन दिख जाएगा, वॉलेट, यूपीआई या फिर इंटरनेट बैंकिंग। उसके बाद में यहाँ पर रेफरेंस नंबर दिख जाएगा। तो यहाँ पर सिंपल सा आपको इस सारी डिटेल देखने के बाद यहाँ पर सिंपल सा बैक वाले बटन पर दबा के आपको वापस आ जाना है। अब रिचार्ज होने के बाद आपको देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन यहाँ पे भी दिख रहा है, यहाँ से भी देख सकते हैं आपने रिचार्ज को। तो यहाँ पर देखेंगे जैसे कि आपने मैं स्विच वाले ऑप्शन का यूज़ करके बता देता हूँ। स्विच मतलब अपने किसी और नंबर को यहाँ पर ऐड करके रखा है तो आप उसको भी यहाँ से देख सकते हैं उसमें कौन सा प्लान एक्टिवेट है या उसमें कोई प्लान एक्टिवेट नहीं है, या फिर उसको नंबर को रिचार्ज करना है तो उस नंबर को भी यहाँ से आप रिचार्ज कर सकते हैं। तो देखिए स्विच वाले बटन पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर मोबाइल चूज सर्विस ऐड, मतलब उसकी सर्विस को ऐड करना है। तो आप देखेंगे यहाँ पर लिंक न्यू अकाउंट, यहाँ पर आप न्यू अकाउंट ऐड करने के लिए इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं link new account, new account पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आपको लिंक करने के लिए एक ओटीपी भेजा जाता है। अब जैसे मोबाइल नंबर एंटर करेंगे तो आपको उस नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाता है। उस नंबर पे ओटीपी को एंटर करने के बाद आप देख सकते हैं आपको इस टाइप से उसको लिंक कर लेना है। तो देखिए, देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा। स्विच अकाउंट करने के लिए बोला जाता है। तो आप देख सकते हैं प्राइमरी में जो अकाउंट रहता है, अकाउंट मतलब मोबाइल नंबर, जिस मोबाइल नंबर से लॉगिन किया है वो प्राइमरी में रहता है। तो यहाँ पर सिंपल सा उस पर चेक मार्क रहता है, राइट का निशान रहता है। अगर जिस नंबर को आप यहाँ पर प्राइमरी में सेट करना चाहते हैं तो उसमें आप राइट का निशान लगा लें, यहाँ पर चेक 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 मार्क कर लें। चेक मार्क करने के बाद जिस नंबर को आप एक्टिवेट करेंगे प्राइमरी में उसके डिस्प्ले पर वो बीचों बीच यहाँ पर दिख जाता है वो उसका नंबर। अगर उसमें कोई प्लान एक्टिवेट तो उसका यहाँ पर प्लान भी दिख जाता है। जो भी आपने रिचार्ज किया, जिस एमआरपी का रिचार्ज किया वो एमआरपी दिख जाती है और उसकी वैलिडिटी दिख जाती है। तो यहाँ पर सिंपल सा इस टाइप से आपको जियो मोबाइल एप्लीकेशन को यूज़ करना है। उन्होंने उसकी पूरी सर्विस यहाँ पर बता दिया कि कैसे उसको यूज़ करते हैं, कैसे उसके माई प्लान में एक सर्विस को एक्टिवेट कैसे करते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो और नोटिफिकेशन के माध्यम से सबसे पहले आपको देखने को मिले।
प्रेस करते।
चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें ताकि आने वाले वीडियो नोटिफिकेशन के माध्यम से सबसे पहले आपको देखने को मिले। जय हिंद, जय भारत। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही जुड़े।